सभी किसान भाइयों को सबसे पहले तो मेरी राम राम। और आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Swaraj 724 XM orchard tractor की। ओर्च जो होता है छोटा ट्रैक्टर होता है। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल हमारा भारत पे, और हम एक रिव्यू करेंगे इस ट्रैक्टर का और बताएंगे इसकी कीमत क्या है, अभी फ़िलहाल में क्या कीमत चल रही है, और दूसरी चीज़ टैक्स वैक्स लग के या ऑन रोड प्राइस में कितना आपको ये पड़ेगा। उससे पहले हम एक छोटा सा रिव्यू कर लेते हैं इस मॉडल का, जिससे कि आपको सारी चीज़ें पता लग जाएं। जानकारी होना बहुत ज़रूरी है ट्रैक्टर के बारे में, क्या आपकी डिमांड है और क्या इस ट्रैक्टर में है। तो अभी जो ये मॉडल है मेरे सामने जो आप देख रहे हैं न्यू मॉडल, बिल्कुल शोरूम में वीडियो बन रही है इसकी, इसके बारे में बात करते हैं। मॉडल जो है RV-2XM 3A का है। पावर जो है इसमें 25 से 30 HP तक की कैटेगरी में आता है। 25 में है, 28 में और 30, 3 HP में एक ट्रैक्टर आपको दिखाई देगा। जो है इसका 4 टाइप का स्ट्रोक डायरेक्ट इंजेक्शन दिया गया है, Diesel engine. इलेक्ट्रिक में नहीं है, जैसे कि छोटा ट्रैक्टर है तो आपको इलेक्ट्रिक में मिल जाए। 2 सिलेंडर का ट्रैक्टर है। Bore और स्ट्रोक जो है 100 बाई 116 mm के इसमें आपको दिए हैं। अब इसके Displacement की बात करें तो 1824 सीसी का है। Rated Engine की जो स्पीड है 1800 आरपीएम की है। Air Cleaner जो है ड्राई टाइप में दिया गया है। डुअल एलिमेंट दिया गया है डस्ट अनलोडर के साथ। Cooling System जो है इसका Water Cooled है, क्योंकि अभी इसमें एयर कूल्ड नहीं है मॉडल में। वैसे SWARAJ के बहुत सारे मॉडल्स में है ही नहीं, तो इसमें भी नहीं है। देखिए मैं कोई प्रचार नहीं करता कभी भी किसी भी ट्रैक्टर का या किसी भी चीज़ की अगर मैं वीडियो बनाता हूँ तो जब प्रचार करता हूँ मैं बता देता हूँ। सीधे से सीधे हम आपको इसमें रिव्यू कर रहे हैं और बता रहे हैं ट्रैक्टर में क्या क्या चीज़ें हैं। तो वीडियो को अभी के अभी लाइक करो पहले तो सबसे सब, क्योंकि दोस्तों आप लाइक करते हो तो हमारा हौसला बढ़ता है, हम जगह जगह जाके आपके लिए वीडियो बनाते हैं। क्लच की बात कर लेते हैं तो standard single dry disc friction plate में दिया गया है। क्लच ऑप्शनल है, जो डुअल में आप लेना चाहते हैं तो वो मिल जाएगा आपको। गियर की बात करूं स्पीड की तो 6 तो फॉरवर्ड के और 2 रिवर्स के इसमें दिए गए हैं। फॉरवर्ड की स्पीड इसकी 2.5 से लेके आपको 25 तक की मिलेगी और रिवर्स की स्पीड आपको 2.5 से लेके 9 तक की मिलेगी। पीटीओ की अगर मैं बात करूं तो स्टैंडर्ड है 1000 आरपीएम का। जो स्पिन आप ऑप्शनल में नहीं ले सकते इसका, सिर्फ यही मिलेगा। ब्रेक की बात करूं तो स्टैंडर्ड ऑयल इमर्स ब्रेक दिए गए हैं और ऑप्शनल में आपको इसमें कुछ मिलेगा नहीं, ठीक है, जो है वही मिलेगा। तो जो मॉडल में जो चीज़ें आ रही है मैं वही बता रहा हूँ। अगर आप होता है बहुत सारी चीज़ें कि पावर स्टीयरिंग है ये नहीं है और मैनुअल है तो पावर लेना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप ऑर्डर करके मंगा लेते हैं, या होता है अवेलेबल तो दोनों वेरिएंट में आपको मिल जाता है, लेकिन जब नहीं है तो वो मैं आपको क्लियर बता देता हूँ।
स्टैंडर्ड और mechanical steering heavy duty single drop arm के साथ में दिया गया है, जो कि कंफर्ट होता है ऑपरेट करने में। उसके बाद हाइड्रोलिक की बात कर लेते हैं तो लाइव हाइड्रोलिक दिया गया है इसका, मिक्स कंट्रोल दिया गया है ऑप्टिमम फील्ड आउटपुट के साथ। लिफ्ट की कैपेसिटी इसकी 1000 किलोग्राम की दी गई है लोअर एंड लिंक पे। लिंकेज थ्री पॉइंट का दिया गया है। कैटेगरी फर्स्ट और सेकंड टाइप की इम्प्लीमेंट्स करी गई हैं पिन इसमें। उसके बाद टायरों की बात करते हैं तो फ्रंट के जो टायर हैं स्टैंडर्ड दिए गए हैं पाँच पंद्रह के और रियर के जो स्टैंडर्ड हैं ग्यारह दो इंटू चौबीस के। उसके बाद इलेक्ट्रिकल की बात कर लेते हैं तो 12 वोल्ट की पिछहत्तर ए एच की बैटरी दी गई है स्टार्टर मोटर और अल्टरनेटर के साथ में। इसमें क्या इंस्ट्रूमेंट इंजन जो है, hour meter, direction indication, fuel gauge और ये सब चीज़ें आपको इसमें साथ में दिखाई देंगी ट्रैक्टर के। ट्रैक्टर की बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे लेंथ है अट्ठाईस सौ पचास एम एम, ये सब चीज़ मैं ये सब चीज़ छोड़ के आपको ग्राउंड क्लियरेंस बता दे रहा हूँ। केवल दो सौ पैंतीस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है इसका। व्हील ट्रैक जो है रियर का एक हज़ार चौंतीस एम एम का दिया गया है भाई ग्यारह पॉइंट दो इंटू चौबीस के टायरों के साथ में। अब दोस्तों इसकी कीमत पे आते हैं तो इस ट्रैक्टर का जो अभी प्राइस चल रहा है करंट का, वो चल रहा है आपका चार लाख सत्तर हज़ार से लेके पाँच लाख दस हज़ार के बीच में। आपको कहीं पे चार सत्तर का भी मिल सकता है, पाँच दस का भी मिल सकता है। ये स्टेट टू स्टेट वेरिएंट करती हैं चीज़ें, अलग अलग हो जाती हैं, टैक्स लगता है। ये एक शोरूम का प्राइस बता रहा हूँ मैं आपको, ऑन रोड में भी आपके दस पंद्रह हज़ार रुपये और बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों ऐसी नई नई वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें। ये जो बटन दिख रहा है आपको सब्सक्राइब वाला, इसे दबाएं और घंटी वाला ऑल वाला दबाएं, क्योंकि नई वीडियो आपको सबसे शुरू में देखने को मिल जाए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।